हेलो गाइस, चलिए लेट्स कंटिन्यू आवर क्लास और दोबारा से हम अपनी क्लास को अब शुरू कर रहे हैं। गाइस, मैंने अभी आपको बताया था, यस, थोड़ा सा मैं आपको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि ये मेरे पास Vidha Question Bank जो कि N C E R T based है और ये जो मैं आपको आज पढ़ा रहा हूँ ये मैं सेंटेक्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, correction of sentences, direction, correct the following sentences बता रहा हूँ, उसके बारे में पढ़ा रहा हूँ। और ये पेज नंबर मेरे पास जो Vidha है वो Vidha Question Bank है वो 2022 का है और उसके पेज नंबर 51 पर है। और आपके पास अगर 2023 का हो तो आप उसके हिसाब से देख लीजिएगा ये एक्सरसाइज कहाँ दे रखी है। बहरहाल without making any delay let's start, बिना किसी देर किए हम शुरू करते हैं। जो मैंने आपको अभी, यस, ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ करेक्ट द फॉलोइंग sentences है, ठीक, एक्सरसाइज 1। और कभी मैंने आपको इससे पहले बिफोर मगरिब I am talking about कि मैंने आपको जो आपका ये सेंटेंस नंबर 15 है यहाँ तक करा दिया था। अब हम बात करते हैं सेंटेंस नंबर 16 की। देखिए सेंटेंस नंबर 16, 16 नंबर का जो वाक्य यहाँ लिखा है, if I was you I would never have done that. If I was you, guys इसका मतलब है कि अगर मैं आपकी जगह होता तो ये मैं कभी नहीं करता। गाइस थोड़ा मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी हमारे पास सेंटेंस में हम देखते हैं कोई इमेजिनेशन है, कोई कल्पना है, तो वहाँ पर हमारा एक रूल रहता है कि इफ़ के साथ अगर वाला या काश वाला वाक्य होता है जैसे, तो उसमें हम वाज नहीं वर का इस्तेमाल करते हैं। जहाँ पर कि कल्पना या इमेजिनेशन या कोई तसव्वुर होता है तो ये आपका सेंटेंस होगा कि if I were you, was की जगह आई वर यू, इसका मतलब है अगर मैं आपकी जगह होता, I would never have done that, मैं ये कभी नहीं करता, राइट। तो if I were you, बस आपको वाज की जगह वर करना है गाइस। इसके बाद नेक्स्ट है he is eligible to the post, मतलब कि ये वो जो है इस पोस्ट के, इस पद के लायक है। तो गाइस एलिजिबल के बाद जो हम प्रीपोजिशन इस्तेमाल करते हैं वो प्रीपोजिशन इस्तेमाल करते हैं फॉर, ना कि टू। तो ये हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा कि he is eligible for the post, he is eligible for the post. Guys अगला है नंबर 18, 18 की बात कर रहा हूँ मैं, why you were absent last Monday. Guys ये सवाल कहा जा रहा है इसमें, इसमें सवाल किया जा रहा है कि why you were absent last Monday. थोड़ा सा मैं इसका इसको एक, जब भी आपको इंट्रोगेटिव का कोई देना चाहिए कि कोई सेंटेंसेस होता है तो उसमें सबसे पहले हम इंट्रोगेटिव वर्ड, क्वेश्चन वर्ड लेते हैं, उसके बाद उसका हेल्पिंग वर्ब लेते हैं, क्या वो प्रेजेंट में हो या पास्ट में या फ्यूचर में हो, और उसके बाद आपका सब्जेक्ट हो, बाकी चीज़ें बाद में लेते हैं। तो ये सेंटेंस जो यहाँ पर इनकरेक्ट है, जैसे आप देख सकते हैं कि why you were absent last Monday, why you were absent last Monday, ये क्वेश्चन है कि आप पिछले सोमवार को अनुपस्थित या गैर हाजिर क्यों थे। तो गाइस इसमें क्या करना है आपको, why you were, ये गलत है, आपको करना है कि why were you absent last Monday, why were you absent last Monday. Okay, अब आप देखिए अगला है 19 पर, the teacher asked him what was he doing. The teacher asked him, teacher ने, अध्यापक ने उससे पूछा, क्या पूछा कि what was he doing, what was he doing. Guys जब भी हम इंट्रोगेटिव पार्ट आता है हमारा, तो हम उसमें ध्यान में रखिएगा कि सब्जेक्ट के बाद उसका हेल्पिंग वर्ब या सहायक क्रिया लिखते हैं। ओके, अगर यही या फिर हमारा इंट्रोगेटिव वर्ड पार्ट पहले होना चाहिए, जैसे कि ये होना चाहिए था कि what was he doing, the teacher asked him, इस तरह से होता तो अलग बात है, लेकिन द टीचर आस्क्ड हिम, इसके बाद आपको डायरेक्ट क्या करना है कि the teacher asked him what he was doing. कभी भी दूसरे सेंटेंस में अगर हमारा इंट्रोगेटिव है तो हम जो है उसका हेल्पिंग वर्ब, इसमें हेल्पिंग वर्ब जो है, जो सहायक क्रिया है वाज है, उसको हम सब्जेक्ट के बाद लेंगे और बाकी हम सिंपल बना देंगे, इसके अंदर से क्वेश्चन मार्क हट जाएगा। तो जो हमारा करेक्ट सेंटेंस होगा वो इस तरह से होगा, the teacher asked him what he was doing, the teacher asked him what he was doing. Guys next है my pen's nib is broken, my pen's nib, जो मेरा पेन की निब है वो टूट गई है, तो आप बोलेंगे इसको, ओके, आप इसको इस तरह से बोलेंगे the nib of my pen, the nib of my pen is broken, the nib of my pen is broken. Guys अगला है 21, जो हमारा ये सेंटेंस नंबर है 21, 21 नंबर है, this cloth is superior than that. Guys थोड़ा मैं आपको बताना चाहूँगा, सुपीरियर के बाद इंफीरियर के बाद जो है हम प्रीपोजिशन टू का इस्तेमाल करते हैं, ना कि then का इस्तेमाल करते हैं, राइट। Then और जगह इस्तेमाल होता है, अभी कोई क्वेश्चन आएगा मैं बताऊंगा आपको। तो हम बोलेंगे कि this, this cloth is, yes guys इस तरह से बोलेंगे हम कि this cloth is superior to that, this cloth is superior to death, to death, that, sorry, this cloth is superior to that. Guys ध्यान में रखिएगा सुपीरियर और इंफीरियर के बाद हम टू का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है I am fond, to play cricket. Guys इससे पहले भी मैंने आपको एक सेंटेंस में बताया था, मैं आपको थोड़ा ऊपर ले जाकर ये दिखाता हूँ कि यहाँ पर एक सेंटेंस आया था और ये सेंटेंस नंबर था आपका यस। ये देखिएगा आप इस सेकंड सेंटेंस मैंने इससे पहले आपको पढ़ाया था कि he is fond to read novels. Guys he is fond, एक मैं आपको थोड़ा बताऊंगा, एक फ्रेजल वर्ब है fond of, fond of, right. तो फॉन्ड टू नहीं होता, फॉन्ड ऑफ होता है, और ऑफ के बाद हमेशा जेरेंट आएगा। जेरेंट मतलब बहुत लोग जेरेंट भी बोलते हैं इसको और जेरेंट भी बोलते हैं, दोनों प्रोनाउंसिएशन करते हैं इसके। तो जेरेंट की जो पहचान होती है वो ये होती है कि वर्ब की first form plus I N G, okay. तो जैसे यहाँ पर हो गया था कि he is fond of reading novels, he is fond of reading novels, वही सेम स्ट्रक्चर या वही सेम रूल या वही सेम फार्मूला हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना है। जैसे कि आपने ये देखा है कि 22 नंबर पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये 22 पर कि I am, I am fond to play cricket. Guys जैसे मैंने आपको बताया कि I am fond of, असल में फॉन्ड ऑफ ये एक फ्रेजल वर्ब है, फॉन्ड ऑफ, फॉन्ड ऑफ का मतलब है शौकीन, फॉन्ड ऑफ का मतलब है शौकीन। I am fond of playing cricket. जब भी फॉन्ड ऑफ आएगा, फॉन्ड के बाद टू गलत है, फॉन्ड ऑफ होगा और ऑफ जब आएगा तो उसके बाद हमें जेरेंट चाहिए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी चाहिए। तो आपका आंसर हो जाएगा कि I am fond of playing cricket. Okay, अब गाइस नंबर देखिए आप 23, 23 पर देखिए, neither of us have been selected. Neither guys इसको हम नाइदर भी प्रोनाउंसिएशन करते हैं, इसका जो हमारा तलफ़्फ़ुज़ या उच्चारण है वो नाइदर भी होता है और नीदर भी होता है, बोथ आर राइट. ओके, तो neither of us have been selected, neither of us मतलब कि हम में से कोई नहीं, हम में से कोई नहीं, कोई एक भी नहीं, ओके, कोई नहीं, तो हम में से कोई नहीं मतलब हम एक की बात कर रहे हैं, we are talking about singular number, हम एक की बात कर रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर ये हो जाएगा कि neither of us has been selected, हम में से किसी का चयन नहीं हुआ है, हम में से किसी को नहीं चुना गया है। तो नीदर ऑफ अस, तो have been की जगह आपको हैज़ बीन रहना है, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट जो है वो नीदर ऑफ अस का मतलब ये है कि हम में से कोई नहीं, एक हो गया तो हमें हैव की जगह, जैसे आप जानते हैं कि हैव को जो इस्तेमाल करते हैं या have been का इस्तेमाल करते हैं वो आई, वी, दे, यू और प्लूरल नंबर के साथ, लेकिन नीदर ऑफ अस जो है हमारा सिंगुलर हो जाएगा, सिंगुलर नंबर, तो यहाँ पर होगा neither of us has been selected. <coughs> Sorry guys, अगला है he replied to me in the negative. Guys replied के बाद ना हमें प्रीपोजिशन की ज़रूरत नहीं है, जैसे he answered me, he replied me, तो हम यहाँ से इसका जो इन्होंने अननेसेसरी <laughs> जो इनकरेक्ट सेंटेंस है हमारा वो टू लगा कर कर दिया है, यह इनकरेक्ट सेंटेंस है, तो हमें यहाँ से बस टू रिमूव करना है, we have to remove the to. Okay, इस बस टू को हटाना है, तो ये हमारा प्रॉपर हो जाएगा he replied me in the negative. Next है he is taller than I. Okay, he is taller than I.
ये गाइस इन्होंने मी दे रखा, लेकिन मैंने आपको करेक्ट सेंटेंस बोल दिया है। ओके, <clears throat> थोड़ा मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर he is taller than me, taller के बाद या स्मॉलर के बाद हम देन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मी की जगह हमें यहाँ पर आई लाना है। तो हमको बोलना है कि he is taller than I. Next is Sonu is my older brother. Guys हम किसी चीज़ के बारे में बात करते हैं तो ओल्डर कि वो उससे पुराना है, जैसे कि आपका मोबाइल मेरे मोबाइल से पुराना है तो हम बोलेंगे कि योर मोबाइल या your cell phone is older. Okay, older के बाद हम बोलेंगे ओल्डर, लेकिन यहाँ पर हमें जो है इस्तेमाल करना है, जब हम कोई रिलेशन बताते हैं तो उसमें एल्डर का इस्तेमाल करते हैं, राइट। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका Sonu is my elder brother. आपको ओल्डर की जगह एल्डर का इस्तेमाल करना है, लेकिन कोई जगह या कोई चीज़ के बारे में बात करते हैं तो हम ओल्डर का इस्तेमाल करते हैं। एनीवेज, अब हम आते हैं गाइस सेंटेंस नंबर 27। यस, ये देखिए गाइस यहाँ पर लिखा है I have soundly slept. I have soundly slept. Guys जब भी हम किसी एडवर्ब का इस्तेमाल करते हैं तो पहले हमें जो है उसका वर्ब लाना है, बाद में उसका एडवर्ब लाना है। सबसे पहले हमें देखना है आई हैव साउंडली स्लेप्ट, तो आपको बोलना है कि I have slept. I have slept, इसके अंदर स्लेप्ट जो है आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म है, स्लीप फर्स्ट फॉर्म होती है, S L double E P sleep first होती है, इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म स्लेप्ट होती है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले अपना कंप्लीट सेंटेंस करना है कि आई हैव स्लेप्ट साउंडली, उसका एडवर्ब बाद में लाना है। तो आंसर इसका हो जाएगा I have slept soundly. Soundly word slept के बाद आना है। नेक्स्ट है milk is preferable than tea. Guys जैसे मैंने आपको वो बताया था कि प्रीफर के बाद हम देन का इस्तेमाल नहीं करते बल्कि टू का इस्तेमाल करते हैं, भले हमारा प्रेफरेबल है या प्रीफर है। तो ये इसका आंसर होगा कि milk is preferable to tea, ना कि देन। ओके, देन का इस्तेमाल नहीं बल्कि प्रीफर के बाद या प्रेफरेबल के बाद प्रीपोजिशन टू आता है, टी और टू। तो आंसर है आपका milk is preferable to tea. Guys next है he is true to his words. Guys इस सेंटेंस का मतलब मैं आपको थोड़ा बताना चाहूँगा कि he is true to his words. Okay, इसमें थोड़ा इन्होंने गलत लिखा है क्योंकि ये इनकरेक्ट है। ट्रू टू हिज वर्ड का मतलब होता है वादे का पक्का होना, वादे का पक्का होना। तो यहाँ पर जो इसका प्रॉपर आंसर होगा या कहना चाहिए जो करेक्ट सेंटेंस होगा वो ये होगा कि he is true to his word, W O R D. आपको क्या करना है, एस रिमूव करना है बस। You have to remove only S from this sentence so that you may make the correct one. Okay, सही वाला जो फिर इस तरह से बन जाएगा कि he is true to his word. Guys next है I met him in the way. कभी भी आपको <clears throat> सॉरी, कभी भी आपको इन जो रास्ते में आप कहें कि मुझे आ, जनाब thank you very much जनाब सराफ शमसी साहब। I am grateful to you from the bottom of my heart for watching the video of this Trivial but Moody guy. आपका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, आप मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं। सनफ सनफ शमसी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझ नाचीज़ को सुनने के लिए और देखने के लिए। मैं आपको अभी फेस नहीं दिखा सकता क्योंकि मैं बैक कैमरे से पढ़ा रहा हूँ। एनीवेज thank you. तो मैं वापस अपनी बात पर आ रहा हूँ कि जब भी आप कहें, जैसे मैं कहूँ कि मुझे रास्ते में जनाब सनाफ शमशी साहब मिले, तो मैं बोलूँगा कि आई आई मेट आई मेट जनाब सनाफ शमशी साहब on the way. In the way नहीं होता guys, on the way. Okay, next है आपका थर्टी वन में देखिए, no sooner the teacher entered के the class the boys stood up. No sooner मतलब जैसे ही क्लास में अध्यापक दाखिल हुए, the class the boys stood up. Okay, जैसे ही वो क्लास में दाखिल हुए लड़के जो खड़े हो गए। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखिएगा बेटा, प्लीज स्टॉप, प्लीज स्टॉप, बोलिए नहीं आप, अबू is teaching, Abu पढ़ा रहे हैं। सॉरी गाइस, थोड़ा मेरा वो बेट, बेटी है वो थोड़ा। Anyways, no sooner the teacher entered, no sooner, no sorry, वो थोड़ा बच्चे की वजह से डिस्टर्बेंस हो रहा था। No sooner the teacher entered the class, okay, the boys stood up. जैसे ही अध्यापक जी क्लास में दाखिल हुए वो लड़के जो है वो खड़े हो गए। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान में रखिएगा कि जब भी नो सूनर से स्टार्ट होता है तो हम then का इस्तेमाल करते हैं। तो आंसर हमारा होना चाहिए कि no sooner the teacher entered the class than the boys stood up. Okay, rich are happy, rich are happy guys, ये कहना चाह रहा है रिच आर हैप्पी, क्योंकि हमारे पास जो इसका कहना चाहिए सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब है वो है आर यहाँ पर। तो ध्यान में रखिएगा कि अगर आर दे रखा है, या तो आप कहेंगे a rich man is happy, लेकिन इसमें आर रखा है तो रिच है हमारा जो आप <clears throat> जो नाउन है, ठीक है। अगर हमें इसको नाउन को प्लूरल बनाना होता है तो हम उस नाउन से पहले दी या दा का इस्तेमाल करते हैं। गाइस ये जो मैंने वर्ड बोला आपके सामने दी या दा, ये थोड़ा सा इस बारे में बाद में बात करूंगा क्योंकि कहाँ पर हमें दी पढ़ना है, कहाँ पर हमें दा पढ़ना है, मैं इसके बारे में आपको बड़ा एक इसके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि कहाँ पर दी और कहाँ पर दा पढ़ना है। बहरहाल तो यहाँ पर है कि रिच आर हैप्पी, तो हम क्या करेंगे, इसके रिच जो हमारे पास ये नाउन है इससे पहले हम दा लगा देंगे, the rich are happy, the rich are happy. अब गाइस अगला सेंटेंस देखिएगा, सेंटेंस नंबर है थर्टी थ्री, तैंतीसवां नंबर है और इस पर यहाँ लिखा है he is ill from fever, he is ill from fever, इसका मतलब वो बीमार है, वो बीमार है बुखार से। तो ये सेंटेंस गलत है, हमें ये कहना है कि उसे बुखार आ रहा है, हमें सिर्फ इतना सा मान लीजिए कि उसे बुखार आ रहा है। गाइस इसकी हमें डायरेक्ट इंग्लिश बना दीजिएगा, बनानी है वो ये है कि he is suffering from fever, he is suffering from fever.
ओके गाइस, नेक्स्ट है I as well as he is honest. I as well as he is honest, इस सेंटेंस का मतलब है मैं और वो, मतलब मैं और वो दोनों, मैं भी और वो भी, दोनों ईमानदार हैं। तो गाइस जब भी हम इस तरह का सेंटेंस बनाते हैं तो हमें एक ही बात का ध्यान रखना है कि हमें जो है आ, किस सब्जेक्ट के हिसाब से अपना हेल्पिंग वर्ब लेना है। तो ये I as well as he is honest ये अपने आप में सही है। नेक्स्ट है he talks as if he was mad. Okay, he talks मतलब वो ऐसे बात करता है जैसे कि मानो कि या जैसे कि वो पागल है। ओके, तो इस सेंटेंस को आप ध्यान में रखिएगा। जब भी कल्पना करते हैं हम, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि काश वाले सेंटेंस में तो जब उसमें भी वर आता है तो कोई भी सब्जेक्ट, भले ही हमारे पास subject he she it singular number I we they you कुछ भी है, हमें उसके बाद जो हेल्पिंग वर्ब आ रहा है वो हमेशा वर आएगा। तो यहाँ पर है he talks as if he were mad, वो ऐसे बातें करता है जैसे कि वो पागल है। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर है इसका, छत्तीस नंबर सेंटेंस है do not make noise. Do not make noise guys, make noise लोग कह देते हैं लेकिन करेक्ट होता है मेक ए नॉइज। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका do not make a noise, do not make a noise. आपको मेक के बाद आ या ए बढ़ाना है बस। इसके बाद है sun rises in east. Guys जब भी हम किसी पार्टिकुलर या चीज़ के बारे में बात करते हैं या कहना चाहिए कि <clears throat> कोई पार्टिकुलर वर्ड के बारे में बात करते हैं तो हम उससे पहले दी या दा का इस्तेमाल करते हैं, और जो नेचुरल वर्ड्स होते हैं उससे पहले भी, जैसे आपने सुना होगा in the sky, okay, at the moon, the लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर सन है तो हम बोलेंगे the sun rises, the sun rises in, the sun rises in the east, the sun rises in the east. Guys E जो है हमारा वॉबिल है, तो ई से पहले टी एच ई आएगा तो हम वहाँ पर दी पढ़ेंगे। जैसे मैं आपको अभी बताना चाह रहा था कहाँ दा पढ़ना है और कहाँ पर दी पढ़ना है। लिखने में तो टी एच ई लिखा जाएगा, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि कहाँ पर दा पढ़ना है और कहाँ पर दी पढ़ना है। तो एस जो है हमारा जो वॉवेल नहीं है वो कॉन्सोनेंट है, तो हम बोलेंगे the sun, the sun rises in the east. Next guys हमारा थर्टी एट, थर्टी एट पे the jury were divided in its opinion and could not agree as to the verdict. Okay, the jury, बस गाइस द ज्यूरी हम ज़्यादा लोगों की बात कर रहे हैं। ओके, जो वकील जो थे वो okay divided in its opinion, मतलब उनके ख्यालात अलग थे। ओके, वो एक दूसरे के फैसले में एक दूसरे से सहमत नहीं थे। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, the jury were divided in their opinion, its नहीं है कहना, इट्स किसी चीज़ के लिए आता है अपने के लिए, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा लोगों की बात करना है तो बस हमें चेंज ये करना है कि the jury were divided in their opinion and could not, and could not agree as the verdict. Verdict कहते हैं फैसला। वैसे कोई फैसला होता है तो हम डिसीजन बोलते हैं, लेकिन कोई अदालत का फैसला होता है उसको हम वर्डिक्ट बोलते हैं। Next guys, I will not help you unless you do not work hard. ये कहना चाह रहा सेंटेंस कि I will not help you, I will not help you, मैं आपकी सहायता नहीं करूँगा जब तक कि आप मेहनत नहीं करोगे। थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ, अनलेस के बाद एक स्ट्रक्चर रहता है, ओके, एक रूल रहता है कि अनलेस के बाद सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आता है, ओके, क्योंकि उसमें फिर हमें do not या डज not का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि अनलेस का मतलब ही ये होता है कि जब तक कि नहीं, जब तक कि नहीं, ओके। तो ये सेंटेंस होगा हमारा I will not help you unless you work hard. Do not यहाँ से रिमूव हो जाएगा। फिर बोल देता हूँ मैं कि आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि अनलेस के बाद हमें do not या डज not का प्रयोग नहीं करना होता है, बल्कि सिंपल प्रेजेंट डेफिनेट बनाना होता होता है, या पास्ट होता है तो सिंपल पास्ट डेफिनेट बनाना होता है, जैसे भी होता है। बहरहाल I will not help you unless you work hard, do not हट जाएगा। नेक्स्ट गाइस आपका I asked him how did he, how did he come there, I asked him how did he come here. ये सेंटेंस कह रहा है कि मैंने उससे पूछा कि आप कैसे आए, आप वहाँ कैसे आए। तो गाइस इसको सिंपल सा क्या है कि I asked him how he came there, okay, did नहीं आएगा गाइस, did कब आता अगर ये सेंटेंस बाला बाद वाला सेंटेंस पहले लिखा होता कि how did, how did he come there I asked him, फिर आता, लेकिन क्योंकि इसको हमें चेंज करना है तो सिंपल सा है कि I asked him how he came there. Guys thank you, thank you very much for listening to this very trivial guy. मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने इस मामूली इंसान को सुना। मेरे पास वर्ड्स नहीं है। Anyways thanks a lot, have a nice time.